हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे मनी ग्रिड के बारे में। आप कैसे एक मनी ग्रिड बना सकते हैं जिसकी मदद से आप अपने जीवन में धन को, समृद्धि को आसानी से अट्रैक्ट कर सकें, अपने पास बुला सकें। ग्रिड बेसिकली क्रिस्टल से बनाया जाता है और इसको आप अपने जीवन में इस्तेमाल करके धन, संपत्ति एवं सुख को अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं। इसके लिए हमें एक टाइगर्स आई की पेंसिल चाहिए। इसके जगह आप कोई और भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसकी जगह एमेथिस्ट यूज़ कर सकते हैं, एवेंचुरिन यूज़ कर सकते हैं, सिट्रीन यूज़ कर सकते हैं। कुछ सिट्रीन के पीसेस हमें लेने होंगे। हमने यहाँ पे टम्बल्स लिए हैं चार और तीन रॉ लिए हैं। इसमें हम एक एवेंचुरिन का स्टोन यूज़ करेंगे, green aventurine egg. I think आपको कलर अच्छी तरह से ना दिख पाए इस वीडियो में। और हम इसमें यूज़ करेंगे पायराइट्स एंड हम इसमें यूज़ करेंगे हमारी इंडियन करेंसी का सबसे बड़ा नोट, जिसको हम 2000 का नोट। अब हम इस ग्रिड को कैसे बनाएंगे, आप इसको ध्यान से देखिए और हो सके तो आप भी अपने घर में इसको बनाइए। अगर आप हमारे द्वारा अपने किसी भी प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हैं, जीवन से जुड़े हुए किसी भी प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हैं, तो नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा 9634102892 पर आप संपर्क कर सकते हैं और हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं अपने प्रश्नों के उत्तर प्राप्ति के लिए। चलिए मित्रों, अब हम बनाएंगे हमारा मनी ग्रिड और आपको इस ग्रिड को बनाना सिखाएंगे। इसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसको आपको बस कुछ समय के लिए एक जगह पर रख देना है। देखिए फ्रेंड्स, हमें मनी की एनर्जी को अपनी तरफ आकर्षित करना है, तो एनर्जी को हमने सामने रख दिया और इसको और पावरफुल बनाने के लिए हमने इसके ऊपर दो पायराइट के पीसेस रख दिए, जिसको हम बोलते हैं मनी मैग्नेट। अब इसकी एनर्जी हमारी तरफ कैसे आएगी, हमें यहाँ पे दो पेंसिल का फेस जो पॉइंटेड है वो अपनी तरफ रखना है। इसका मतलब जो पेंसिल है वो उसकी इसकी एनर्जी हमारे तरफ फेंक रही है। अब हमारी तरफ उसकी एनर्जी तो आ गई, अब उसको हमें अपने घर के चारों ओर डिवाइड भी करना है, चारों ओर उस एनर्जी को अपने फैलाना है, उसका विस्तार करना है।
अब ये हमने जो ग्रिड बना लिया, ये नॉर्मल ग्रिड है। इसको आप नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं और इस ग्रिड को बनाने के बाद आप अपने क्रिस्टल्स को बोलिए, हे मेरे क्रिस्टल, मेरे लिए धन संपत्ति का आकर्षण करो, मेरे लिए मटीरियलिस्टिक वेल्थ मुझे प्राप्त हो। या फिर आप कुछ भी एफर्मेशंस यूज़ कर सकते हैं, जैसे पायराइट का एफर्मेशन है, I am full of luck, bring wealth, health and prosperity. Citrine के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, I am a money magnet, bring me good luck and fortune. और आप ऐसे इसको ग्रिड को बना दीजिए और इसको छोड़ दीजिए, इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपने बस अपना एफर्मेशन आपने दे दिया है, आपने अपनी एनर्जी उसको बता दी है, इंट्यूशंस बता दिए कि आपको क्या चाहिए। इसके बाद आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। बाकी क्रिस्टल खुद करेंगे आपके लिए, जैसी आपकी वाइब्रेशंस होंगी वैसे ही आपके लिए क्रिस्टल्स वर्क करेंगे। अब हम सेकंड जो है ग्रिड बनाएंगे। अब हम सेकंड ग्रिड बनाएंगे जिसमें हमने वैसे ही करना है। टू थाउजेंड रुपीज़ का नोट लेंगे हम। अब हम क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज इस पर क्रिस्टल्स रखेंगे। जैसे हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट क्रिस्टल है पायराइट, तो हमने यहाँ पे पायराइट रखेंगे। देन हम इसके पास सिट्रीन रखेंगे, फिर हम इसके पास पायराइट रखेंगे, फिर एक और सिट्रीन रखेंगे, फिर हम कुछ टम्बल्स रखेंगे सिट्रीन के ही, एंड लास्ट में हम इसके ऊपर एक एग रख देंगे। अब आप इसे देख सकते हैं, ये हमारा ग्रिड बन चुका है। अब इसको और पावरफुल बनाने के लिए इसके साइड्स में हम सिट्रीन के पीसेस छोटे-छोटे रख देंगे। अब आप देख सकते हैं ये हमारा मनी ग्रिड बन चुका है। ये मनी की एनर्जी को अट्रैक्ट करता है। एग हमेशा नई शुरुआत, ग्रोथ का प्रतीक माना गया है, ऊर्जा का प्रतीक माना गया है। और जो हमने क्रिस्टल्स रखे हैं ये उसको एक नेस्ट बना रहा है और उसकी एनर्जी को जो नीचे है उसकी एनर्जी को ग्रोथ, जैसे बीज मंत्र होते हैं ना, हमारे बीज मंत्र कितने पावरफुल होते हैं, वैसे ही अंडा एग भी बीज का स्वरूप है, पावर का स्वरूप है। और ये इस ग्रिड की खासियत है। आप इसके पास अपने एफर्मेशंस यूज़ कर सकते हैं और आप इसको बोल सकते हैं कि मेरे लिए धन संपत्ति का आकर्षण करो और मेरे इस ग्रिड में एनर्जी आए और ये ग्रिड मुझे फ़ायदा दे। आपको बस इतना करना है और आपका ये मनी ग्रिड तैयार है। आप इसको कभी भी यूज़ कर सकते हैं। शर्त आपका ये रहेगा, आपको इसको थोड़ी देर के लिए, थोड़े दिनों के लिए ऐसे ही रखना है। कम से कम फोर्टी डेज़ के लिए आपको इसे टच बिल्कुल नहीं करना है और कोई और भी इसे टच ना करे। तो इसे जब भी आप बनाएं तो एक ऐसी जगह बनाएं जहाँ पे आपके क्रिस्टल्स सेफ रहें। आशा करता हूँ आप भी इसे ट्राई करेंगे और डेफिनेटली इसे ट्राई करके मेरे को ज़रूर बताइएगा। नमस्कार।